दोस्तों, अभी अभी व्हाट्सएप पे सर्फिंग करते समय मुझे एक फीचर दिखा। तो व्हाट्सएप पे एक नया फीचर आया हुआ है कम्युनिटी टैब का। तो ये फीचर क्या है, कैसे है और इसे कैसे इनेबल करेंगे, आज के वीडियो में यही बताने जा रही हूँ। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, ये एक नया फीचर है व्हाट्सएप का। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए लेकर चलते हैं अपने व्हाट्सएप अकाउंट पे और वहां पर दिखाते हैं आपको व्हाट्सएप का एक नया फीचर। तो दोस्तों, ये मैं आ चुकी हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। अभी आपको लेकर चलती हूँ अपने व्हाट्सएप अकाउंट पर, वहाँ आपको दिखाती हूँ कि व्हाट्सएप का एक नया फीचर क्या आया हुआ है। हमेशा जो है अपडेट आते रहता है। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको, आपको कॉल नंबर सारे दिख जाएंगे। और आपको यहाँ अगर आप जाते तो यहाँ पर आपको स्टोरी मेंशन की हुई रहती है, तो आपको यहाँ नहीं जाना है, आपको बिफोर जाना है। यहाँ जैसे ही आप जाते हो यहाँ पर आपको दिखता है introducing communities, easily organize your related groups and send announcements. Now your communities like neighborhoods or schools can have their own space. चलिए इसको स्टार्ट करके देखते हैं ये है क्या। स्टार्ट योर कम्युनिटी, तो यहाँ पर हम देखेंगे स्टार्ट योर कम्युनिटी में क्या दिया हुआ है। फर्स्ट नंबर में दिया हुआ है ऑर्गेनाइज रिलेटेड ग्रुप, सेकंड दिया हुआ है कीप्स चैट्स फोकस्ड, थर्ड दिया हुआ है रीच एवरीवन एट वंस। तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड में फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ कम्युनिटी नेम देंगे आपको। कम्युनिटी नेम देने के बाद आप कम्युनिटी डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको पहले बैक करके दिखाती हूँ कि आखिर ये क्या क्या रहा है। अच्छा, कम्युनिटी नेम, कोई भी कम्युनिटी नेम आप दे दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना नाम ही दे देती हूँ, Mrs Gupta group, Mrs Gupta group, ठीक है। यहाँ पे आपको दे देना है डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में मैं क्लिक कर दी हूँ और यहाँ पर लिखूंगी कुछ भी आप लिख लें। In this group, in this group I shared all about of educational topics, ठीक है, डेली टॉपिक्स या फिर कुछ भी आप लिख सकते हो। अभी मैंने बस स्टार्ट किया है, तो यहाँ पर नेम और डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया। अब यहाँ पर जाएंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आप कर देखेंगे कि क्रिएट न्यू ग्रुप का ऑप्शन है और ऐड एग्जिस्टिंग ग्रुप का ऑप्शन आपको मिल रहा है। यहाँ पर मैं अपने ग्रुप पे जाकर क्लिक करूंगी।
और यहाँ पे साइन का ऑप्शन दिख रहा है, ये आप देख रहे हैं create new group. Create new group में जाएंगे तो एक न्यू ग्रुप आप फिर से ऐड कर सकते हो। डिसअपियरिंग मैसेजेस यहाँ पर ऑफ और ऑन कर सकते हो। यहाँ पर जो भी मैसेज आपको ऑफ और ऑन करना है जितने दिनों तक वो आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ बैक जाएंगे और देखेंगे ऐड एग्जिस्टिंग ग्रुप है। यहाँ पर आपने जिसको ग्रुप को आपको ऐड करना है, सेलेक्ट करना है, आप यहाँ पर कर सकते हो। जैसे मैंने my family कर दिया, कैलकाटा बॉयज़ बेस्ट फ्रेंड कर दिया, प्ले ग्रुप फ्रेंड भी कर सकते, जो भी आपको ग्रुप में आपको ऐड करना हो वो आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए ये हो गया, अब दो ही ग्रुप मैंने ऐड किया है, यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। तो ये मेरा जो है मेरे अंडर में ये आ गया अनाउंसमेंट ग्रुप का मैंने यहाँ पर नोटिफिकेशन दे दिया सभी को, जिसको जिसको यहाँ पर मैंने ऐड किया है उनको ये मैसेज चला जाएगा। यहाँ मैंने साइन पर जाकर टिक कर दिया, तो ये हो गया creating community. Welcome to the community. As a member you can see and join groups in this community and stay updated with admin announcement. Admin जो है वही अनाउंसमेंट कर सकता है कुछ भी। तो व्यू कम्युनिटी पे जाकर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे Mrs Gupta ग्रुप बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। In this group I shared all about all about of educational topics, ठीक है। यहाँ पे इनवाइट मेंबर का भी ऑप्शन आ रहा है, आप सेंड लिंक या कॉपी लिंक करके आप इनवाइट भी कर सकते हो। तो यहाँ कॉपी लिंक का भी ऑप्शन है, कॉपी हो गया। शेयर लिंक का भी ऑप्शन है, शेयर पे जाकर आप अपने इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर व्हाट्सएप पे जाकर शेयर करके ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाता है मैनेज ग्रुप, एडिट कम्युनिटी और व्यू मेंबर्स। यहाँ व्यू मेंबर्स पे जाके क्लिक करेंगे तो व्यू मेंबर्स पे जाकर क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर मैंने इतने लोगों को ऐड किया हुआ है। कम्युनिटी क्रिएटर मेरा दिख रहा है यहाँ पे। फिर हम बैक चले जाते हैं, दूसरा ऑप्शन देखते हैं एडिट कम्युनिटी पे जाकर आप एडिट कर सकते हो कुछ भी। यहाँ पर आप इमेज लगा सकते हो, यहाँ मैं इमेज लगा देती हूँ। गैलरी में जाकर मैं अपने कुछ इमेजेस जो है मैं यहाँ पर ले लेती हूँ। तो यहाँ पे कौन सा इमेज लेना सही रहेगा, तो यहाँ पर मैं ले लूँगी एक अच्छा सा इमेज अपना। यहाँ पर मैंने एक इमेज ले लिया, ठीक है, डन कर दिया। उसके बाद ये डन हो गया। आप देख रहे हैं ग्रुप आइकन जो है वो, आप इसमें ग्रुप के फोटोज भी आप डाल सकते हो। जैसे आपने जो ग्रुप कनेक्ट किया है उस ग्रुप में जितने लोग हैं उस ग्रुप का पिक भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। यहाँ मैंने टिक कर दिया, ये कम्युनिटी तैयार हो गया। आप यहाँ से इनवाइट कर सकते हो, यहाँ पर एग्जिट कम्युनिटी कर सकते हो, रिपोर्ट कर सकते हो, डीएक्टिवेट कम्युनिटी भी कर सकते हो। जैसे ही डीएक्टिवेट पे कम्युनिटी पे आप करोगे, ये यहाँ पर वो जो कम्युनिटी आपने बनाया है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ आपने सीखा कि व्हाट्सएप में आप कम्युनिटी कैसे कर सकते हो। यहाँ पे आप ऐड ग्रुप भी कर सकते हो, देख रहे हैं आप ऐड ग्रुप भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं ऐड कर देती हूँ, क्रिएट अ न्यू ग्रुप कर सकते हो, ऐड ग्रुप कर सकते हो, किसी को भी ऐड कर सकते हो यहाँ से। तो क्या ये ऑप्शन आपको दिख रहा है? अगर आपको ये ऑप्शन दिख रहा है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। यहाँ पर मैं देख लेती हूँ, यहाँ पर देखिए ग्रुप आपका कुछ इस तरीके से दिखता है, Mrs Gupta group, ten participant अभी मेरे ऐड हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख देख रहे हैं माय फैमिली में, और यहाँ पे आपका ग्रुप कुछ इस तरीके से दिखता है। ये देखिए यहाँ पर इतने लोग ऐड हो गए। देखिए आप एग्जिट ग्रुप भी कर सकते हो। ये हो गया आपका प्रोफेशनल कम्युनिटी टैब, जहाँ पर आप अनाउंस कर सकते हो कुछ भी अपने बिजनेस से रिलेटेड या फिर कुछ भी। यहाँ पर ऐड के ऑप्शन में आप ऐड करके किसी को भी इनवाइट कर सकते हो। तो ये मैंने पूरा फीचर के बारे में आपको बताया कि किस तरीके से आपका ग्रुप दिखता है, ठीक है। ये आपका बन गया ग्रुप। मैं बैक जाती हूँ और देखती हूँ किस तरीके का मेरा जो, देखिए इस तरीके का मेरा जो है ग्रुप आपको दिखेगा। जैसे आपको सबका दिखता था उसी तरीके से मेरा ग्रुप यहाँ पर दिख रहा है। लेकिन यहाँ मेरा इमेज कहाँ गया, इमेज नहीं दिख रहा है। अच्छा, इमेज यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ पे। तो दोस्तों इस तरीके का फीचर आपको भी दिख रहा है या नहीं दिख रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है, आपको जानकारी मिली होगी, तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। आप लोग बेल आइकन नहीं प्रेस करते हैं जिसकी वजह से आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.